दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे बारिश के मौसम में लोको पायलट का क्या हाल होता है। गर्मी में आपने देख लिया, सर्दी में आप देख लेंगे। फिलहाल अभी बारिश की शुरुआत हो गई है, तो पहली बारिश में ही हमारा क्या हाल हुआ इस वीडियो में आप अच्छे से देखेंगे कैसे आठ दस घंटे हम भीगे भीगे रहे। रास्ते में ही बारिश आ गई थी, रेनकोट पहन लिया था, फिर भी हमारे जूते तो भीगे गए थे, साथ ही साथ अंदर पसीना पसीना हो गए थे और थोड़ी बहुत बारिश से शरीर भी भीग गया था। जूते उतार के बैठ गए, मोजे निकाल कर बैठ गए, पर कोई असर नहीं हुआ। और ट्रेन को जब चेक किया फिर से बारिश आ गई और ट्रेन में भी गड़बड़ हो गई। भाई लोग, बढ़िया मौसम है, ड्यूटी लग गई है दोपहर के समय और आज तो धूप है ही नहीं। अब बारिश का मौसम है तो अपने सभी सामानों को जब हम बैग में रखेंगे तो पन्नी में रख के रखेंगे। ये मैंने अपना रेनकोट भी तैयार कर लिया किसी भी सिचुएशन को फेस करने के लिए। अब निकलते हैं अपनी ड्यूटी पर और बढ़िया मौसम, बढ़िया ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और चलते हैं अपनी ड्यूटी पर, देखते हैं रास्ते में क्या होता है। ट्रेन तक पहुंच जाए उसके बाद बारिश हो जाए तो कोई बात नहीं। अब तो यहीं बारिश हो गई रास्ते में ही और मैंने एक पेड़ के नीचे स्कूटी खड़ी करी और अपना रेनकोट निकाला और भैया अब चलते हैं ड्यूटी पर। तो है ना, वैसे ही टाइम कम रहता है जब ड्यूटी पर पहुंचते हैं, हम निकलते हैं। और बहुत तेज़ बारिश आ गई थी, अब तो फिर भी कम लग रही है, अब कैमरे में आपको ज़्यादा पता नहीं लग रहा होगा, पर सच में बहुत तेज़ बारिश आ गई थी। पूरी रोड वोड भीग गई हैं और, और जूते भीग गए हैं यार मेरे, और बारिश अब भी पड़ रही है, क्या करूँगा अब, जूते का कुछ इंतजाम करना पड़ेगा बरसात के मौसम के लिए, है ना भाई। डेली मैं पहन तो सकता हूँ दूसरे जूते, नए जूते, पर यार जब वो भीग जाएंगे तो आठ दस घंटे तक तो भीगे रहेंगे ना। अब बारिश पड़ रही है, जूते कंटिन्यू भीगे पड़े हैं, ड्रेस आदि और जूते पूरे भीग चुके हैं और हम आ गए अपने स्टेशन पर जहां हमें पहुंचना था। हमें अब दो तीन घंटे इंतज़ार कराया गया है और बताया गया है कि आपको इस इंजन में जाकर बैठ जाना है और बाद में बताएंगे कब चलेगा। दोस्तों, आप में से मुझे उम्मीद है सभी लोग ऐसे होंगे, लगभग सभी लोग जो नौकरी की तलाश में होंगे। आज तक आपने बीस पच्चीस साल अपने पढ़ाई में निकाले हैं। अब एक ऐप के बारे में आपको बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनना।
दोस्तों, अगर आप सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको आज एक चीज़ बताने वाला हूँ। आप 20-25 साल के हो गए होंगे, आज आपने स्कूलिंग कंप्लीट करी, कॉलेज कंप्लीट किया, आपके ऊपर लाखों रुपए लगे, फीस, ट्यूशन, बहुत सारी चीज़ें हुई, समय खर्च हुआ, परेशानियां हुई, क्यों? जिससे कि आपकी एक अच्छी सी नौकरी लग सके। अब नौकरी का समय पास है तो एक एक नंबर की वैल्यू समझिए। मैं आपको एक ऐप के बारे में बताता हूँ जो आपको वाकई में फ़ायदा देगी। प्रेप इसका नाम है, प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसका एक साल का सब्सक्रिप्शन, क्योंकि देखो काम की चीज़ें फ्री में नहीं मिलती। मैं आपको कभी भी इस तरह की चीज़ों की सलाह नहीं देता, विमल पान मसाला, ड्रीम इलेवन, इस तरह के मैं ऐड करता भी नहीं, ठीक है। मैं आपको वही चीज़ लाकर शो करता हूं जो आपके काम की होंगी। मुझ पर बहुत मेल, बहुत सारी चीज़ें आती रहती हैं कि आप इसको प्रमोट कर दीजिए, पर मेरा एक ही जवाब रहता है, पैसे भी बहुत अच्छे देते हैं, पर मेरा उनको एक जवाब रहता है कि मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं लगभग सभी स्टूडेंट लेवल के हैं और मैं उनको इस तरह की चीज़ें प्रमोट नहीं करूँगा, ठीक है। पढ़ाई की चीज़ें ही मैं आपको हमेशा दिखाता हूँ किसी भी वीडियो में। देखिए इसमें आपका फ़ायदा क्या है, इसमें आपको ये है ढाई सौ रुपये इसका एक साल का सब्सक्रिप्शन है, पहले मैं आपको बता दूं। उसमें C H I N K U twenty, Chinku twenty लिख देंगे तो ट्वेंटी परसेंट आपका ऑफ हो जाएगा। एक साल का सब्सक्रिप्शन है।
एक साल में मेरे हिसाब से आप आठ दस सवाल, आठ दस एग्ज़ाम तो मिनिमम देंगे ही देंगे और एक साल में जिसकी नौकरी लगनी होगी लग जाएगी। ठीक है, अगर आप अच्छी तैयारी कर रहे हैं। ढाई सौ में से बीस परसेंट आपका ऑफ हो जाएगा, ढाई सौ के दस परसेंट होते हैं पच्चीस, बीस परसेंट होते हैं पचास, यानी ढाई सौ में से पचास रुपए आपके कम हो जाएंगे। बचे कितने? दो सौ रुपए। एक साल के दो सौ रुपए, जिसमें आपको रेलवे और सभी एग्जाम मिलेंगे। इसमें लाइव टेस्ट भी चलते रहते हैं। लाइव टेस्ट में आपको रैंकिंग वगैरह सब पता चलेगी और आपको लेवल पता चलेगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर फुल टेस्ट है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है और Coupon code जरूर यूज कर लेना, आपको फायदा हो जाएगा। जैसे आपको फुल टेस्ट देकर आपको पता चल जाएगा कि 60 मिनट में 75 सवाल में से आपके असली में कितने नंबर आ रहे हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर भी इसमें बिल्कुल इस तरह से हैं जैसे असली एग्जाम चल रहा हो। ठीक है, अब जो बच्चों के मॉक टेस्ट में कम नंबर आए, जिनको लग रहा हो कि मेरे मॉक टेस्ट में कम नंबर आते हैं, तो वो क्या करें, उनके लिए चैप्टर टेस्ट है, मतलब वो चैप्टर टेस्ट से शुरुआत करें। उससे क्या फायदा होगा, उनको एक एक चैप्टर का ही जो सवाल होंगे वो आएंगे, तो उससे आपको कम कंफ्यूजन होगी, आप उनके अच्छे से सवाल को सॉल्व कर पाएंगे। इसी तरह से रीजनिंग के चैप्टर टेस्ट, इसी तरह से साइंस के चैप्टर टेस्ट, इसी तरह से जीके के चैप्टर टेस्ट। जब आप चैप्टर टेस्ट दे लेंगे तो आपका थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। फिर आना आप सेक्शनल टेस्ट पे। सेक्शनल टेस्ट में क्या होगा, जैसे मैथ के सेक्शनल टेस्ट में पूरी पूरी मैथ आएगी, एक चैप्टर नहीं पूरी मैथ। इसी तरह से रीजनिंग के सेक्शनल टेस्ट में पूरी रीजनिंग आएगी। इस तरह साइंस के सेक्शनल टेस्ट में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पूरी साइंस आएगी। जब आप चैप्टर सेक्शनल टेस्ट को भी दे लें तो आपका कॉन्फिडेंस और बढ़ेगा। अब आप रेडी हो एक फुल टेस्ट के लिए, जिसमें कि सभी सब्जेक्ट्स के मिक्स सवाल आएंगे, जिसको कि आप फुल टेस्ट बोल सकते हैं। इसके अलावा इसमें हमेशा लाइव टेस्ट वगैरह आपको मिलेंगे और एएलपी नहीं, जेई हो गया, टेक्नीशियन हो गया, बहुत सारे ऐसे फॉर्म होंगे जो आप भरेंगे। आप मेरी सलाह मानिए, फायदे में रहेंगे, क्योंकि ये एक अच्छी ऐप है, पढ़ाई से रिलेटेड ऐप है। आप इसको प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड करिए और इसका पूरा फ़ायदा उठाइए, खूब पढ़ाई करिए।
भाई लोग कसम से बता रहा हूँ, तीन घंटे इंतज़ार किया था और इंजन में बैठने के बाद दो तीन घंटे हो गए। अब हमारे इंजन को एक ट्रेन से जोड़ दिया गया, क्योंकि अभी तक जो हमारी मालगाड़ी थी ना वो खाली हो रही थी, तो बहुत समय निकल गया। अब हम इसको चेक करने जा रहे हैं और अब तक बारिश नहीं हुई थी और अब चेक करने पीछे आया हूँ मैं तो बारिश हो गई। इस साइड में दूसरी ट्रेन जा रही है और अभी मुझे एक इसमें ख़राबी भी मिली है। इस ट्रेन में मुझे इस मालगाड़ी में ख़राबी मिली है, जिसको कि अभी सही कराया जाएगा। फ़िलहाल इसको आगे पीछे चला के चेक करते हैं और वाकई में एक दिक्कत जो मिली है वो दिक्कत है और अब हम दूसरी टीम को बुलाएंगे। बरसात के बाद बहुत ज़्यादा उमस हो गई, पूरा पसीने में नहा गया कसम से। अब एसी के नीचे, क्योंकि आज तो एसी चल रहा है तो इसके नीचे पसीने सूख जाएंगे। देखिए रेलवे में हर चीज़ का अलग डिपार्टमेंट है, सभी का अपना अलग काम है। जिस डिपार्टमेंट का जो काम होता है वह उस काम को वही करता है और अच्छा भी यही रहता है। अब देखो मैंने जूते उतारे हुए हैं क्योंकि भीगे हुए हैं यार, नंगे पैर बैठना पड़ रहा है। कल से जूते का कुछ जुगाड़ करूँगा। और रात हो गई है। जो हमारी टीम आनी थी वो आ गई थी, ट्रेन हमारी चेक हो गई थी, सही हो गई थी और उसके बाद हमें एक स्टेशन चला दिया था। वहाँ पर जाकर हमारा टाइम कंप्लीट हो गया तो हमने इंजन को स्विच ऑफ कर दिया था। फिर हम एक सवारी गाड़ी पकड़कर अपने स्टेशन तक आ गए और हम आ गए सीधे अपने घर को। दोस्तों दोपहर में ड्यूटी शुरू हुई, रात के बारह बजे ख़त्म हो गई।